तो नमस्कार दोस्तो एक बार फिर से स्वागत है आपकर अपने YouTube चैनल Make4Money में दोस्तो आज किस वीडियो में हम बताएंगे कि आप Facebook आपको किस तरह से डार्क मोड में यूज कर सकते हैं तो दोस्तो सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर से एक अप्लीकेशन डाउनलोड करने के जुरूत पड़ेगी जिसका नाम है हर्मिट हर्मिट नाम की अप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी और यह अप्लीकेशन सिर्फ 3.4 MB की है इसको आप आसानी से यहां से डाउनलोड कर लीजिए और दोस्तों इसको डाउनलोड करने के बाद इसके बारे में हम अगी step by step सहरी इसके तरीक के बताऊंगा कि किस तरह से आपको यह इस्तिमाल करनी है तो जब तक तो फाइनली हमारी अप्लीकेशन डाउनलोड हो गई है अब इसको हम open करते हैं अब बताते हैं कि आप किस तरह से facebook को डार्क मोड में यूज़ कर सकते हैं तो दोस्तों इसके जो मतलब जो भी इसकी permission है उसको आपको कर देने साइड में जो right का उप्शन दिक रहा है इस पर क्लिक कर दीजिए और उसके बाद आपको यहां पर जो पलस वाले जो create का उप्शन दिक रहा है यहां पर आपको क्लिक कर देना है यहां पर क्लिक करते ही आपके सामने वो सभी आप आजाएगी जिसको आप डार्क मोड में यूज़ करना चाहते हैं तो दोस्तों मैं यहां पर थोड़ा loading ले रहा है तो दोस्तों यहां पर आपको वो सभी आप दिए जाएगी जिसमें आप डार्क मौड यूज करना चाते हैं दोस्तो मान ली जी आपको यहाँ पर Facebook यूज करना है तो यहाँ पर आपको Facebook पर टैप कर देना है और दोस्तों यह Facebook थोड़ी सी देर यह अपनी तरफ से डाउनलोड करती है और आपको एक स्क्रीम पर ही Facebook का एप बना के दे देती है तो दोस्तों यह हमारे Facebook फिलाल यहां पर लाइट में यहां पर डाउनलोड हो गई है अब यह एर दोस्तों यह Facebook ने अपने तरफ से अपने अलग से एक आपको Facebook बराउजर बना के दे दिया तो दोस्तों आप इसको यहां से आप किलिक करके यहां से आप अपने Facebook ID को लोगिन कर सकते हैं तो हम यहाँ अपने Facebook ID को लोगिन कर लेते हैं आप उसके बाद बताएंगे कि सको डार्क मोड में कैसे यूज करेंगे तो दोस्तो जैसे ही आप उस application में अपनी Facebook ID को लोगिन करते हैं तो शुरुआत में दोस्तो आपको बिल्कुल यह नॉर्मल ही दिखेगी तो दोस्तो यहां पर आपको एक setting का option दिखाई दे जाएगा इस पर आप click करेंगे तो दोस्तो यहां पर आपको एक नीचे option दिखता होगा dark mode का तो दोस्तो जैसे ही आप इस dark mode को reset now करते हैं और उसके बाद इस application को दो बार open करेंगे तो दोस्तो आपकी facebook id dark mode में बदल रही है तो दोस्तों इसी तरह से आप भी अपनी फेस्बुक आईडी को डार्क मोड में यूज़ कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो अगर रखी लगे तो चैनल को सस्क्राइब जरूर करके जाना और बैला आइकन को भी प्रेस जरूर करके जाना तो दोस्तों मिलते हैं अब लेक्ट वीडियो में धन्यवाद